असलाम लेकुम students, today we are going to discuss about the nomenclature of carboxylic acids. तो students, जैसे के मेरे previous lecture में हमने introduction of carboxylic acids को discuss किया था, तो students, आज मैंने previous lecture में आपको ये भी कहा था कि हम next lecture में nomenclature of carboxylic acids को discuss करेंगे, तो आज हम इसी topic को discuss करने जा रहे हैं, nomenclature of carboxylic acids को. तो students, हम सबसे पहले इसमेज है, nomenclature की बात अगर हम करें, तो nomenclature का मतलब है कि name देना, ठीक है, naming, ठीक है. तो carboxylic acids को हम कैसे नाम देते हैं, तो इसके बारे में मैं आपको थोड़ा बहुत बता देती हूँ, कि पहले जब बिल्कुल star था, तो उस वक्त कोई system इनके लिए नहीं बिनाया गया था, तो हम क्या करते थे, simple common names के थूँ जहें, commonly हम जो भी हमारे mind में आते थे, यानिके source के थूँ, यानिके कोई भी source जिससे हमने इसे derive किया है, तो हम उसको नाम दे देते थे, जिस source हमने इसको derive किया होता था, या फिर जिस area हमने derive किया होता था, तो हम जो है उसको वो नाम दे देते थे, ठीक है, या किसी भी जैसे उसकी smell है, उसके basis हमने नाम दे दिया या इस तरह से नाम दिया जाता था, बाद में एक system आया जिसको हम कहते हैं IUPAC system that is international union of pure and applied chemistry ठीक है तो इसके according फिर बाद में जो है जो भी हमारे पास compound से उनको नाम देना शुरूर किया गया ठीक है तो अब students हम start ले लेते हैं nomenclature को अच्छे तरीके से detail में हम discuss कर लेते हैं तो students start लेते हैं that is the aliphatic monocarboxylic acids are commonly called fatty acids जो आपके पास aliphatic monocarboxylic acids है इनको हम क्या कहते हैं fatty acids कहते हैं ठीक है जो कि हमने previous lecture में डिसकास किया था introduction में के aliphatic monocarboxylic यानिके जिनके अदर एक single carboxylic acid दोप था तो उनको हम fatty acids कहते थे fatty acids क्यों कह रहे थे हम इनको because higher members of this series such as palmitic acid यानके जो इनके higher members थे palmitic acids, stearic acids वगरा ठीक है तो यह जो है these are obtained by the hydrolysis of fat and oils तो इनको fats और oils की hydrolysis के थूज है इनको obtained किया जाता था तो इसी वज़ा से इनका नाम रख दिया गया fatty acids ठीक है तो यह हमने इसको भी डिसकस किया तो अब हम इसके जो है नॉमेंक्लेशर की तरफ आते हैं कि the aliphatic monocarboxylic acids may be given common names और IUPAC names और इनको मैंने भी बताया आपको जैसे कि इनको स्टार्ट में common names के थू जह है इनको दिया जाता था common name दिया जाता था ठीक है यह बाद में फिर क्या किया गया कि इसको एक proper system के थू इनको नाम देना शुरू किया गया जिसको हम कहते हैं IUPAC system that is international union of pure and applied chemistry ठीक है त इसके थू नेम देना स्टार्ट किया गया तो स्टार्ट हम सबसे पहले जह हम common names को discuss करेंगे common name या फिर को trivial names भी कहते हैं ठीक है तो फिर बात में हम आयूपैक system की तरफ आएंगे तो start लेते हैं common or trivial name से common names क्या है the common names of carboxylic acids were derived from the source from which they are isolated जैसे कि मैंने भी आपसे discuss किया कि carbox नहीं बहुत सारे आसे compounds हैं जिनको बार स्टार्ट में किया हुआ कि जिस source से जहां से इनको isolate किया जाता था ठीक है उसी source का नाम दे दिया जाता था ठीक है for example the irritation caused by an ant bite is due to formic acid अब जैसे कि आंट जो है जो चूंटी है वो जब काटती है तो उससे irritation होती है ठीक है तो वो irritation कि इस वज़ा से होती है formic acid की वज़ा से अब Latin word में formica का मतलब क्या है ant है ठीक है तो ant formica का मतलब ant है तो इसी वज़ा से उसका नाम दे दिया गया formic acid अब देखें source जो है वो क्या है आंट उसका source है आंट के बाइट से हुआ तो ठीक है उसमें जो source यानिक उसको formica का जाता था तो उसी source से नाम पढ़ गया नाम रखा गया formic acid इसी तरह similarly आप देखें अगर acidic acid ठीक है acidic acid was first isolated from vinegar vinegar कहते है तो acid term यानि क्या वर्ड हम कहते है अकसर acidic acid word derived किया गया acid term से ठीक है जिसका मतलब क्या है vinegar ठीक है तो इसी विदर से इसको नाम दिया गया common name इसका क्या पढ़ गया acidic acid ठीक है तो यह हमने दो डिसकस कि इसे तरह जो butyric acid acid was named after butyrum इसको butyrum से word दे दिया गया butyric acid butyrum means butter butter इसका मतलब कहा है butter ठीक है तो उससे word बना बन गया butyric acid तो इस तरह से students start में यानि के हम ने जो है जो भी हमारे पास compounds होते थे तो हम उसको common names के थूज है हम उसको mention करते थे common name ठीक है उसका use करते थे जैसे के carboxylic acid के मैंने भी आपको बताया कि जो फॉर्मी कैसिड है वो फॉर्मी कार्ट से की वज़ा से इसे common name डिराइब हो गया इसी तरह acid acid from vinegar and butyric acid from after butyrum ठीक है इनके butter से तो इसी तरह अब हम जो है यह students हमने common or trivial names को डिसकस किया अब इसी तरह हम जो है आई यूपेक सिस्टम की तरफ आते हैं कि आई यह इनके international union of pure and applied chemistry के according जो system के according जह है वो किस तरह से जो आपके compounds है यानि कि जो carboxylic acids हैं उनको किस तरह से नाम दिया गया तो यह students आपके पास है system iupec nomenclature the iupec nomenclature iupec nomenclature जैसे कि मैंने भी बिताया है कि international union of pure and applied chemistry ठीक है the iupec names of saturated monocarboxylic acids are alkanoic acids इनको क्या कहते हैं alkanoic acids क्यों कहते हैं alkanoic acids क्यों कहते हैं इसको भी मैं डिसकस कर लेती हूं ठीक है these are derived from the names of the alkanes alkanoic क्यों कहते हैं क्योंकि यह derived होते हैं alkane से ठीक है containing the same number of carbon atoms as the acid जितने यानिके carbon atoms acid में मौझूद हैं ठीक है उसे तरह जितने alkanes में मौझूद हैं उतने ही जह हैं वह same number of carbon atoms जह हैं वह acid में भी मौझूद होंगे ठीक है so इनको नाम दे दिया गया alkanoic acid यानिके जो alkane का इसमें जो ending इसकी हो रही है इपे ठीक है तो is dropped इसको खत्म कर दिया गया and suffix oic acid suffix कहते हैं end में जो आती है prefix कहते हैं जो पहले आती है pre मतलब पहले और suffix मतलब बाद में ठीक है उसमें acid acid में देखें आप यह acid acid है इसमें दो carbon है तो इसको हमने ethane के बजाए हमने क्या किया ethane का एज है हमने replace करके उसको oic से represent करना था तो हमने क्या कर दिया आगे oic लिग दिया और acid ठीक है ethane noy case तो इस तरह से नेम इसका क्या बन गया आई यूपैक system के according आई यूपैक नोमिन क्लेचर के according इसका नेम पड़ा अगर इसी तरह three carbon वाला है तो हम उसको क्या कहेंगे propane noy case अगर चार वाला है तो हम उसको क्या कहेंगे हमने इसकी नेमिंग को डिसकास किया अब फर्दर जो हम इसको डिसकास कर लेते हैं कि हमने किस तरह से इसको numbering कैसे करनी है ठीक है इंगी so the position of substituents are identified by the Arabic numerals with the carboxyl group given number one as shown below अब इसमें जो substituents हैं जो इसके साथ लगे हैं ठीक है तो उनको क्या position देनी है उनको हमने Arabic numerals से प्रेजेंट करें यह जैसे के मैंने हापर mention किया हुआ है with the carboxyl group given the number one अब इसमें carboxyl group जो है यह आपका carboxyl group है पता है आपको C double bond O and OH ठीक है यह जो के मैंने ही हापर highlight कर दिया है तो यह आपका carboxyl group है ठीक है इसको आपने number one देना है यह आपका functional group है और इसको आपने number one दे दिया ठीक है और इससे जो attach next होगा तो यह आपने इसको number two दिया फिर number three and four और इसे तरह अगर change चलती जा रही है तो आप उसको five six up two so on करते जाएंगे ठीक है लेकिन start आपने जो इसको रिप्लेस कर देना है और इसको डिसकास किया तो आप स्टुरेंट्स हम कुछ जो है वो compounds को डिसकास कर लेते हैं जिनको हमने common names है उसके क्या common names है और उसके उसको IUPAC system के according क्या name दिया गया उसको हम जो है वो tabulated form मे टेबल की form में discuss कर लेते हैं तो यह स्टुरेंट्स म इसको नाम दिया गया तो इसको नाम हो गया तो इसको नाम हो गया methanoic acid क्योंकि methane में single एक carbon होता है ठीक है तो name क्या हो गया methanoic acid और यह आयूपक नहीं है common name इसका क्या है formic acid और IUPAC name जो है वो methanoic acid अगर इसी तरह आप देखें next जो हमारे पास compound है इसमें CH3 COO है जिसको हम क्या कहते है acid acid कहते है common जो commonly हम इसको कहें तो common name जो है वो इसका क्या है acid acid और इसमें दो carbon है ठीक है तो इसके लिहास से आप देखें तो इसमें नाम इसका क्या है प्रोपियोनिक acid क्या नाम है प्रोपियोनिक acid और जो IUPAC name है उसके इसका नेम क्या बना प्रोपेणोइक acid अब आपने यह बात याद रखनी है कि यह methanoic ethenoic propanoic acid और इसमें अक्सर बच्चे यह mix कर देते हैं इसको common नेम जो है वो प्रोपियोनिक acid है और जो इसका IUPAC name है वो प्रोपेणोइक है प्रोपेणोइक acid ठीक है इनको mix नहीं कीजिएगा उसके बाद आप आज आप देख रहे हैं यह हमारे पास next compound है जिसमें four carbons है ठीक है और यह functional acid ग्रूप जो है का बोगजलिक acid ग्रूप भी लगा है तो इसे विज़ा से नाम acid है ठीक है तो यह इसम common name है और आयूपेक देखें तो यह butanoic acid है butanoic acid अब इसके बाद next आप देख रहे हैं next हमारे पास compound है और इसमें आप देख रहे हैं कि यह आपका acid group है carboxylic acid group और इसके साथ इसका number हो गया one और इससे next आप देख रहे हैं यह two हो गया इसका number और यह हो गया three और second position पे यह ज present है so यह हुआ isobutyric acid butyric acid क्यों कह रहे है क्योंकि इसमें 4 carbon है ठीक है so isobutyric हो गया और acid क्यों क्योंकि इसके अंदर functional group जह है carboxylic acid group present है यह हुआ इसका common name और IUPAC names देखें तो इसमें IUPAC name क्या है two methyl propanoic acid है two methyl propanoic acid अब इसका नाम two methyl propanoic acid कैसे बना इसको देखें तो यह two methyl propanoic acid क्यों क्योंकि इसमें आप 3 carbon है यह चेन में अगर देखें तो यह consider हो चुका है ठीक है substituent और यह क्या है तीन चेन जो है वो क्या है इसमें 3 carbon है तो यह क्या हो गया propanoic acid और acid क्योंकि इसके अंदर यह carboxylic acid group है तो इस तरह से नाम इसका पढ़ा two methyl propanoic acid तो यह students हमन नहीं कुछ components है Mono carboxylic acid क्यों कहरें कि इनके लुद्ध से in the single one more as one carboxylic acid जो है वो group functional group मौझूद है तो यह भी एक है इसमें भी एक है इसमें भी इसमें वी और इसमें भी सबने सिंगल अंगा और चाहिए मौचली गर्णोंकोंको कह रहे हैं Mono carboxylic acid तो हमने है कुछ मोस्ट कॉमन जहें, मोनोकाबोक्स लिकेस के स्ट्रॉक्चर्स को डिसकस किया और इनके कॉमन नेम अजवल एज आयोपेक नेम्स को जो है हमने डिसकस किया तो ये स्टुरिंट्स सारा था नॉमिन्क्रेचर होप सो कि आज का लेक्चर जो है वो आपको समझा आ गया होगा और इस लेक्चर से रिलेटेड कोई भी आपके माइन में कोई भी कंफ्यूजन है कोई भी क्वेस्टन है तो आप उनसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं थैंक्यू सो मच तुरिंट्स